Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों आज मैं एंथ्रोपोमेट्रिक यानी बॉडी कंपोजिशंस मेजरमेंट्स के बारे में बता रही हूँ। दोस्तों ये बहुत ही नया टॉपिक है, आप इसके बारे में ज़्यादा नहीं सुने होंगे, इसलिए सोचते होंगे ये कहाँ से टॉपिक आ गया। दोस्तों ये टेस्ट मेजरमेंट्स एंड इवोल्यूशन के अंतर्गत आता है। दोस्तों इसके अंतर्गत बहुत सारे खोज हुए हैं, चाहे जैसे स्पायरोमीटर, गोनियोमीटर, स्टेडियोमीटर, वेइंग स्केल, इस सब के बारे में मैं दूसरे वीडियोज में बात करूंगी। बट आज ये बात करूंगी कि एंथ्रोपोमेट्रिक है क्या, इसकी खोज किसने किया, कि आगे ये कितना आगे बढ़ा। आज समाज में बहुत सारे सौ से ज़्यादा इसके मापन है। तो सबसे पहले जानेंगे दोस्तों, सबसे पहले तो हम बताएंगे कि ये टेस्ट मेजरमेंट्स का टॉपिक शुरुआत हुआ है और जितने भी टॉपिक्स हैं सब मैं स्टेप बाय स्टेप पूरा करूंगी। दोस्तों यदि आप TGT, PGT, KVS, NVS, LT किसी भी एग्जाम की physical education की तैयारी कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग पड़े हुए हैं और आगे भी जो वीडियोज आएंगे एकदम सिलेबस के अकॉर्डिंग होगी, जो आप देख करके एक अच्छा अध्ययन कर सकते हैं। एंड दोस्तों प्रीवियस ईयर के जितने भी एमसीक्यूज हैं उन सब का डेली बेसिस पे वीडियो आ रहा है, उसको आप देखना मत भूलिएगा। तो चलिए जानते हैं आज के टॉपिक एंथ्रोपोमेट्रिक क्या है। दोस्तों anthropometric body composition, anthropometric and body composition क्या है, सबसे पहले इसके बारे में जानते हैं। एंथ्रोपोमेट्रिक दोस्तों शरीर को मापने के लिए एक वैज्ञानिक शब्दावली है। शरीर को मापने के लिए एक वैज्ञानिक शब्दावली है, उसको एंथ्रोपोमेट्रिक रूप में प्रेजेंट किया जाता है। एंथ्रोप का, एंथ्रोपोमेट्रिक का शाब्दिक अर्थ होता है एंथ्रोप यानी मानव, मेट्रिक यानी मापन, यानी मानव मापन। इसमें मानव शरीर तथा उसके अंगों का मानक तकनीकों से मापन कर अध्ययन किया जाता है। मानक तकनीक जैसे कि skin fold caliper, stadiometer, goniometer, spirometer, इस सब जितने भी मापन तैयार हुए हैं ये सभी आते हैं एंथ्रोपोमेट्रिक के अंतर्गत। इन सभी साधनों के द्वारा हमारे शरीर के विभिन्न भागों का मापन किया जाता है तथा उसके भविष्य को बताने के लिए प्रयोग किया जाता है। अब तक मानव शरीर के सौ से ज्यादा मापन है। एंड दोस्तों body composition क्या होता है? body composition होता है कि शरीर के अंतर्गत आने वाले वसा, मांसपेशी तथा हड्डियों की मात्रा, ये एंथ्रोपोमेट्रिक के अंतर्गत ही आता है।
तो दोस्तों अब बात करते हैं एंथ्रोपोमेट्रिक क्या है, इसके बारे में तो आप जान गए। अब इसकी पूरी हिस्ट्री के बारे में आप हम जानते हैं कि किसने खोज किया, किसने आगे बढ़ाया। दोस्तों एंथ्रोपोमेट्रिक का पिता एलन फोनसे को माना जाता है। इनको मग साट उपनाम से भी जाना जाता है। लेकिन दोस्तों इसके बारे में, एंथ्रोपोमेट्री के बारे में सर्वप्रथम बताया कौन? तो अल्दो क्वेटलेट फ्रांस के गणितज्ञ ने बताया। एंड दोस्तों अब सवाल आता है कि एंथ्रोपोमेट्रिक की विधि किसने प्रस्तुत की? तो विधि प्रस्तुत किया हिप्पोक्रेटस ने। जैसे कि आप जानते हैं हिप्पोक्रेटस चिकित्सा शास्त्र के पितामह हैं। विधि प्रस्तुत किया एंथ्रोपोमेट्रिक की हिप्पोक्रेटस ने। एंड दोस्तों विधि हिप्पोक्रेटस ने प्रस्तुत किया। एंड शारीरिक शिक्षा में प्रयोग किसने किया? देखिए पिता कोई और है, बताया कोई और, विधि प्रस्तुत किया कोई और, और इसका शारीरिक शिक्षा में प्रयोग किया कोई और। प्रयोग किसने किया? हिचकॉक। अठारह में परख सिद्धांत का प्रयोग जिम्नास्टिक हेतु प्रयोग करके इन्होंने एंथ्रोपोमेट्रिक का शारीरिक शिक्षा में प्रयोग किया। किसने किया? हिचकॉक ने। और हिचकॉक ने शरीर की ऊंचाई, भार, चौड़ाई, जैविक क्षमता, शरीर के अंगों की परिधि के आधार पर प्रयोग किया। फिर दोस्तों सार्जेंट नाम के एक वैज्ञानिक ने या व्यक्ति ने एंथ्रोपोमेट्री से संबंधित 44 चरों का समतल चार्ट तैयार किया और उन्होंने एक पुस्तक लिखा जिसका नाम था manual on measurements and testing. उसके बाद मैक्लाय ने वर्गीकरण सूचक तालिका तैयार किया और उन्होंने आयु, ऊंचाई व भार पर आधारित वर्गीकरण सूचक तालिका तैयार की। किस पर? आयु, ऊंचाई व भार पर आधारित वर्गीकरण सूचक तालिका बनाई किसने? मैक्लाय ने। इनके बाद नेल्सन कॉजेन ने वर्गीकरण सूचक तालिका आयु, ऊंचाई व भार को नापा, जिसके आधार पर वृद्धि एवं विकास का मूल्यांकन किया। उसके बाद नेरडिथ, नेरडिथ ने ऊंचाई व भार का चार्ट तैयार किया जो सामान्य तथा असामान्य वृद्धि शैली को दर्शाता है। एंड दोस्तों ऑफोर्ड ने body composition को 1980 में हेल्थ रिलेटेड फिजिकल फिटनेस में शामिल किया।
ये तो एंथ्रोपोमेट्रिक के बारे में, इतिहास के बारे में था। इसी के अंतर्गत दोस्तों आता है शक्ति मापन। दूसरा है शक्ति मापन। अब शक्ति मापन का क्या इतिहास था, इसको किसने निर्माण किया, इसके बारे में जानते हैं। दोस्तों शक्ति मापन की प्रथम बार कल्पना किया था प्रीथम ने। शक्ति मापन को निर्माण किया सार्जेंट ने।
सोलह सौ निन्यानवे में डेला हॉयर नाम के एक व्यक्ति ने।
ने मनुष्यों एवं घोड़े का तुलनात्मक अध्ययन किया। किसने किया? मनुष्यों एवं घोड़े का तुलनात्मक अध्ययन किया। डेला हायर नामक व्यक्ति ने मनुष्यों एवं घोड़े का तुलनात्मक अध्ययन किया और देखा कि घोड़े की तुलना में मनुष्य कितना वजन उठाकर चल सकता है तथा उसका स्वास्थ्य पर क्या असर पड़ता है, पड़ सकता है। और सार्जेंट ने शक्ति मापन जैसे बनाया किसने? सार्जेंट ने। अब सार्जेंट ने 1980 में शक्ति परीक्षण बैटरी तैयार किया। क्या तैयार किया? शक्ति परीक्षण बैटरी, जो पैर, कमर, हाथों की पकड़ के साथ साथ जैविक क्षमता को मापने के लिए स्पायरोमीटर का भी इन्होंने खोज किया एंड पुलअप्स का भी इन्होंने प्रयोग किया। तो दोस्तों ये सब प्रयोग किसने किया इसको याद रखिएगा। एंड कैलाड, कैलॉग और मार्टिन ने डायनामोमीटर का प्रयोग किया, जो शक्ति मापने का काम आता है, जिसमें इन्होंने 25 पेशियों समूहों का परीक्षण किया। 25 पेशी समूहों का अध्ययन परीक्षण किया इस डायनामोमीटर से। एंड दोस्तों रोजर्स ने 1920-30 के मध्य शक्ति मापन हेतु शारीरिक दक्षता सूची, फिजिकल फिटनेस इंडेक्स व शक्ति सूची स्ट्रेंथ इंडेक्स का निर्माण किया। उसके बाद क्लार्क ने पेशी शक्ति मापन हेतु शक्ति परीक्षण बनाया। उसके बाद क्राउज ने 1924 में शक्ति मापन हेतु विभिन्न स्तरों पर मानक तैयार कर उन्हें प्रकाशित किया। अब बात करते हैं हृदयाकार क्षमता परीक्षण के बारे में, यानी कार्डियोवैस्कुलर इंड्योरेंस मेजरमेंट्स के बारे में बात करते हैं। तो कार्डियोवैस्कुलर इंड्योरेंस मेजरमेंट्स हृदयाकार क्षमता परीक्षण का निर्माण किया 1905 में कंपर्टन ने। तो हृदयाकार क्षमता परीक्षण यानी कार्डियोवैस्कुलर इंड्योरेंस मेजरमेंट्स का निर्माण किसने किया? 1905 में कंपर्टन ने तैयार किया, निर्माण किया।
फिर दोस्तों एंजिलो मेसो ने इटली के फिजियोलॉजिस्ट उन्नीस सौ चौरासी में बताया कि एक अच्छा रक्त परिसंचरण तंत्र पेशी प्रदर्शन को अच्छा कर सकता है। फिर 1990 में एग्रोग्राफ द्वारा हृदय आकार एवं कार्य को मापने का प्रयास किया गया। फिर 1905 में कंपर्टन ने इस, इस परीक्षण में रिटन स्केल विकसित किया, जो क्या मापता है रेटिंग स्केल या हृदय दर व आर्टियल प्रेशर को मापता है, यानी हृदय दर और जो हमारे धमनियों का ब्लड प्रेशर होता है, धमनियों का प्रेशर होता है हृदय के अंदर, उसको मापता है। फिर 1910 में हृदय परीक्षण का अनुकरण कौन किया? मैककार्डी ने। उसके बाद स्नीडर ने 1920 में थकान और शारीरिक स्थिति से संबंधित परीक्षण तैयार किया, जो विमान चालक के प्रथम विश्व युद्ध पर प्रयोग किया गया। एंड दोस्तों 1950 में कैंपबेल ने कैंपबेल पल्स रेटियो टेस्ट निर्माण किया। फिर 1930 में टटल पल्स रेटियो टेस्ट का निर्माण हुआ। इसके बारे में डिटेल में मैं आगे बताऊंगी दोस्तों। एंड दोस्तों उसके बाद हृदयाकार परीक्षण में कैनिथ एच कूपर ने कार्डियोवास्कुलर इंड्योरेंस को मापने के लिए 12 minutes run walk, jogging, swimming, cycling को तैयार किया। इसके बारे में भी मैं नेक्स्ट वीडियो में डिटेल में बताऊंगी। एंड दोस्तों नेक्स्ट है आपका एथलेटिक उपलब्धि मापन। अब बात करते हैं एथलेटिक्स उपलब्धि मापन। दोस्तों एथलेटिक्स उपलब्धि मापन की खोज यानी इसको तैयार किया था ग्यूलिक ने 1904 में कोलंबिया विश्वविद्यालय के पब्लिक स्कूल के लिए, और जॉर्ज मेलन 1907 में एथलेटिक वैधता परीक्षण तैयार किया। एन मैक्लॉय 1920 में एथलेटिक्स स्कोरिंग, स्कोरिंग सूची तैयार किया, जिसमें शारीरिक शिक्षाओं में सांख्यिकी प्रयोग का स्थान दिया गया। एंड दोस्तों फिर सार्जेंट ने उन्नीस सौ उनतीस में राष्ट्रीय मनोरंजन संघ द्वारा बालकों के लिए ट्रैक एंड फील्ड खेल तथा जिम्नास्टिक आदि के लिए मापन तैयार किया। उसके बाद 1927 में ब्रेस व उन्नीस सौ उनतीस में कजन ने एथलेटिक्स उपलब्धि मापन हेतु मानक प्रकाशित किया। फिर ह्यूमन ह्यूमिस्टन ने ह्यूमिस्टन ने सर्वप्रथम बालिकाओं के लिए एथलेटिक एथलेटिक उपलब्धि मापन हेतु मानक तैयार किया। एंड दोस्तों, अब बात करते हैं खेल कौशल मापन। खेल कौशल मापन के बारे में। तो दोस्तों, खेल कौशल मापन के अंतर्गत 1925 में शारीरिक शिक्षा में सांख्यिकी का प्रयोग शुरू हुआ। दोस्तों, ब्रेस ने 1924 में सर्वप्रथम टी स्केल विकसित विधि का प्रयोग किया। ब्रेस ने 1924 में सर्वप्रथम टी स्केल विधि का प्रयोग किया। इन्होंने टी स्केल विधि का प्रयोग करते हुए ब्रेस ने महिलाओं के लिए बास्केटबॉल के लिए मानक तैयार किए और 1925 में यह प्रथम कौशल परीक्षण माना जाता है। एंड दोस्तों, अब बात करते हैं वर्गीकरण मापन परीक्षण की। इसका प्रयास 1917 में रियली ने किया वर्गीकरण मापन परीक्षण का, और इसका निर्माण किया 1927 में रोजर्स ब्रेस ने। इन्होंने उम्र व लिंग और शक्ति के आधार पर समूह समूह बनाने के लिए दिल्ली के मापन का आधार बनाया। अब बात करते हैं व्यक्तिगत और सामाजिक सामंजस्य मापन की। दोस्तों 1928 में लूथर बेन ब्रूस बुशकिर्क ने शारीरिक शिक्षा हेतु चरित्र मापन मापनी का प्रयोग किया, तैयार किया। एंड मैकला ने करेक्टर इवेंट इन्वेंटरी व ब्लैक कार्ड ने बिहेवियर रेटिंग स्केल का प्रयोग किया, यानी निर्माण किया। अब बात करते हैं दोस्तों ज्ञान मापन की। दोस्तों इसके अंतर्गत 1925 में ब्रेस ने बास्केटबॉल व बिल ने टेनिस के लिए ज्ञान परीक्षण प्रकाशित किया। एंड दोस्तों प्रथम वैज्ञानिक ज्ञान परीक्षण तैयार किया स्नेल ने, जो महिला विशेषज्ञ थी। एंड शारीरिक शिक्षा के लिए वैज्ञानिक ज्ञान परीक्षण किसने तैयार किया? तो विलिस ने। तो दोस्तों ये था एंथ्रोपोमेट्रिक के अंतर्गत सभी टॉपिक्स और जो जो मापन बनाए गए हैं एंथ्रोपोमेट्री के अंतर्गत दोस्तों, चाहे वो जितने भी मापन है उसके बारे में मैं अलग से वीडियो बनाऊंगी, यानी कि शारीरिक शिक्षा में प्रयोग होने वाले उपकरण एवं परीक्षण, चाहे goniometer, Elgon, myography, biopsy, electromyography, dynamometer, dynamometer, manometer और स्किन फोल्ड कैलिपर, ये सब क्या है इनके बारे में डिटेल में बताऊंगी। एंड दोस्तों ये था आज का टॉपिक एंथ्रोपोमेट्रिक, जो आपके लिए बेहद उपयोगी है दोस्तों। आई होप कि आपको पसंद आया होगा। दोस्तों ये एकदम छोटे टॉपिक में मैंने इसको आपके सामने प्रस्तुत किया है। ये बहुत बड़ा टॉपिक था, बट मैंने पंद्रह मिनट में आपको सब कुछ यहाँ पे रख दिया है। आई होप कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए एंड ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों शेयर किया कीजिए, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिल सके, जिससे आपके लिए मैं रोजाना बेसिस पे आपके लिए वीडियो बना सकूं। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।